आज के हमारी आधुनी विज्ञान ने कितनी तरक्की कर ली है लेकिन अभी तक यहापता नहीं लगा पाया कि संसार को बनाया किसने है संसार में मनुष से कैसे आया और किस तरह इस दुनिया की धीरे धीरे रचना हुई है यह सवाल हमेशा से हमारे मन में आता रहा है इसका उत्तर हमें कई धार्मिक पुष्टकें और हमारा आज का आधुनी विज्ञान देने की कोशिश करता रहा है लेकिन आखिर सच्चाई क्या है चलिए जानते हैं इस वीडियो में इस वीडियो में बताई की जानकारी इंटरनेट के माध्यम से घट्टी की गई है हिंदू मानेताओं के अनुसार हमारे संसार कोई इस्वर नहीं बनाया है लेकिन एक युग के बाद किस तरह से मनुष्य जाती का जन्व हुआ और कैसे इस जाती ने धर्ती पर अपने रहन सैन का तरीका बनाया या एक एहम सवाल है लेकिन ओ कौन था जो मानो जाती कोई संसार मिलाया लेकिन इन सब बातों से उपर एक और सवाल हिया है कि आखिरकार पहला मनुष्य कौन था ओ कहां से आया और उसे बनाने वाला यानि कि उसका रचैता कौन था उसका इस संसार में आना और किस समय पर आना यह सभी कुछ ऐसे सवाल हैं जिनका जवाब हर मनुष्य जानना चाहता है क्योंकि हमारा आधार केवल वही एक मनुष्य है जिसकी बदलत इस विसाल जाती का जन्म हुआ अगर हम हिंदू धर्म के पुरानों की बात माने तो सबसे पहले जन्म लेने वाला मनुष्य मनुथा लेकिन अगर हम बात करें पश्यमी सब्वेता की तो पश्यमी सब्वेता के अनुसार एडम इस दुनिया में आने वाला पहला मानुथा जिसके बाद ही मनुशे जाती का आरम हुआ लेकिन इन्हें बनाने वाला कौन था यह भी अब तक एक क्वेश्चन मार्ख ही रहा है एक पौरानी कथा के अनुसार मनु की रचना स्वयम भगवान ब्रह्मा ने की थी कहा जाता है कि मानो संसार की रचना के लिए भगवान ब्रह्मा द्वारा दो लोगों को बनाया गया था एक पौरुस और एक इस्त्री मानो संसार को आगे बढ़ाने के लिए ब्रह्मा के लिए यह जरूरी था कि वे पौरुस के साथ इस्त्री की भी रचना करें भगवान ब्रह्मा द्वारा बनाए गए पुरुष थे मनु और इस्तिरी थी सतरूपा आज हमारी सांसारिक दुनिया में जितने भी लोग मौजूद हैं यह सभी मनु से उत्पन हुए हैं दूसरे सब्दों में कहें तो मानो संसार की रचना करने वाले भगवान ब्रह्मा ही हमारे आदी पुर्वज हैं और हम उनकी भविष्य की पीड़ी हैं संसार में आने वाला सबसे पहला इंसान मनु था इसलिए इस जाती का नाम मानो पड़ गया ऐसा हमारे धर्म ग्रंद कहते हैं संस्कृत में इसे मनुष्य कहा जाने लगा और अंग्रेजी भासा में भी मि वित्रों का निर्मार करने के बाद काफी सक्तहीन महसूस करने लगे थे उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि अब वेक किस चीज की रचना करें जिसके बाद उनके मन तथा मस्तिक्स को कुछ सांती हासिल हो सके एक बार ब्रह्मा जी अपने कुछ कारियों में बैस थे अचानक बीतर से एक काया उत्पन हुई और उनके सामने आकर खड़ी हो गई उसे देख उन्हें बेहत अचंबा हो रहा था कि वह कोई मामुली काया नहीं बल्कि हूबहू उनके जैसी दिखने वाली परचाई थी उस परचाई को देख कुछ देर तो भगवान ब्रह्मा समझ न सके कि उनके साथ आकिर हुआ क्या है यही मानो संसार का पहला मनुस्य था जिसे मनु के नाम से जाना जाता है इस पौराणिक कता से एक और सवाल मन में आता है कि हिंदू मानेताओं में तो मनु ने जन्म लिया लेकिन पश्चिमी सभिता के अनुसार पहला मानो कौन था यदि परचाई मनु की तरह ही इस्वर की छाया थी और उनी की तरह ही दिखती थी बाइबल में एक परचाई यानि की पहले मनुस्य को आडम का नाम दिया गया है बाइबल में आडम के जन्म पर एक वाक्य भी लिखा गया है इसका मतलब है कि भगवान की परचाई में मनुस्य ने जन्म लिया है इन दोनों कथाओं से या साबित होता है कि मनु ही वह पहला इंसान था जिसने मनुस्य की रूप में धर्ती पर जन्म लिया मनुस्य के साथ इस सांसारी दुनिया में भगवान ब्रह्मा द्वारा एक इस्त्री सतरूपा की भी रचना की गई थी जहां पुराणों में वर्णित कथा के अनुसार सतरूपा का जन्म हुआ था वहीं बाइबल के अनुसार एडम के साथ इश्वर द्वारा एंबेला का जन्म हुआ था इन सभी तथ्यों को जानकर या साबित होता है कि हिंदू इतिहास तका पश्यमी सब्विता की बाते काफी हद तक समान है लेकिन ऐसा नहीं है अभी भी ऐसी कई बाते हैं जो दोनों सब्विताओं को काफी भिन बनाती है अब वो चाहे संस्कृति के संधर्व में हो या मनु के जन्म के बारे में हो दोनों में अंतर जरूर है लेकिन कैसे आईए जानने की कोशिश करते हैं बाइबल में लिखी गई कहानी के अनुसार एडम का निर्मार खुद इस्वर ने किया था लेकिन दूसरी और मनु तो स्वेम भगवान ब्रह्मा के सरीर से काया बनकर उत्पन हुआ था इन सभी तत्यों में जहां पुरान तथा बाइबल में मनु और सतरूपा के जन्म को लेकर कुछ आसमानताएं देखी गई हैं वहीं उनके जन्म के बाद की कुछ घटनाओं में समानताएं भी हैं पुरान के अनुसार मनु तता सत्रूपा के जन्म के बाद भगवान ब्रह्मा द्वारा उन्हें धर्ती पर मानवी संसार को अस्थापित करने का आदेश दिया गया था ठीक इसी तरह बाइबल में भी इस तरह की घटना का वर्णन मिलता है इसके साथ ही बाइबल में एडम के बिना किसी गर्भद्वारा इस संसार में आने की बात पुरान के तत्थ से मिलती जुलती है जिस तरह पुरान में भी ब्रह्मा के भीतर से निकली काया से मनु का पूर्ण रूप से जन्म हुआ था उसी तरह बाइबल में एडम का जन भी पूर्ण विक्षित रूप में ही हुआ था लेकिन इन सब में एक बात और खास है कि हिंदू पुरान के अनुसार केवल एक ही नहीं बल्कि एक से जादा मनु ने जन लिया था यदि आंकडों के हिसाब से कहें तो पुरान में दर्ज यह तथ्य बताते हैं कि उस समय एक नहीं दस मनु ने जन लिया था तो फिर हम कैसे कह सकते हैं कि पहला इनसान केवल मनु था इस तन्धर में पुराण का कहना है कि मनु केवल एक इंसान नहीं बलकि एक समुग का परतिनीधित्व करता है यानि कि मनु एक अकेला कुरुस नहीं बलकि दस लोगों का समुग था जिनका जन्म एक ही उद्देश से होने की वज़े से उन्हें मनु कहकर बुलाया जाने लगा यह सभी मनु विभीन समय छेतरों में अलग-अलग स्थान पर उत्पन हुए जिने बाद में मनु का नाम करण प्राप्थ हुआ ये सभी पौराणी तथे हमें मनु के जन्म से लेकर उनकी विस्तार तक काफी रोचक तथा आश्चरजनिक भावनाये प्रदान करते हैं ये तथे हमें मानो जाती का एक बड़ा इतिहास उपलब्द कराते हैं जिने जानना वाकई बहुत रोचक है तो इस बारे में आपके अपनी राय क्या है कैई संसार में आने वाला पहला मनु से मनु था या एडम आप अपने जवाब नीचे कोमेट बोक्स में लिख सकते हैं आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया है तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलें मिलता हूँ किसी और वीडियो में किसी और नई जानकारी के साथ तब तक के लिए नमस्क झाल